पीठ और कमर का दर्द एक बड़ा कारण होता है इसका कि रीड़ की हड़ी आपके कमजोर हो जाती है जी हाँ बहुत सारे लोगों के पीठ में दर्द होता है और कमर में दर्द होता है वो सूचते हैं क्यों आखिर ऐसा हो रहा है कुछ समझ नहीं आता है तो हमारी कई ऐसी दैनिक आदते होती हैं जो कि रिड़ की हड़ी को कमजोर बनाने का कारे करती हैं अगर आप इन दैनिक आदतों को समझ जाएं तो आपका काम आसान हो जाएगा यानि कि आप कमर दर्द से और पीठ के दर्द से बच सकते हैं और ये जानना बहुत जरूरी है सभी के लिए तो इस वीडियो में हम सभी पुनता इसी बारे में जानेंगे कि आप पीठ दर्द के जो मुख्य कारण होते हैं उनसे कैसे निप्टेंगे यानि कि उनको कैसे दूर करेंगे काणों को पहचाने फिर उनको दूर करें ताकि आपको कमर दर्द और पीठ दर्द की कभी शिकायत ही नहों जिहां नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी के अपने इस यूटूब चैनल जीवन जीने की कला में आईए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं जानते हैं पहला पॉइंट क्या है सबसे पहला पॉइंट है ज्यादा देर तक बैठे रहना जिहां लंबे सम आपकी रिर्की हड़ी पर जोर पड़ सकता है इस वजह से दर्द होता है तो जब भी ऐसी स्थिति हो कि आपको जैसे के ओफिस हो गया या क्लास हो गया बहुत ज्यादा समय तक एक ही जगह पर बैठना पड़ता है तो आप एक नियम बनाए कि आपको हर आदे गंटे में 30 म मिनट में कम से कम खड़े हो करके दो मिनट के लिए टहल लेना है और कंप्यूटर पे कारे करते हैं तो आँखों पर पानी माराना है इससे आपको काफी ज्यादा फायदा मिलेगा जीवन में स्वस्थ रहने में और यह नियम अपना सकते हैं आप इसके हलावा एक पोस्चर में पांस से दस मिनट एक पोजिशन में बैठे आप फिर इसके बाद थोड़ा सा चेंज कर लिए या 15 मिनट बाद इतना सफिसियंट है यानि कि आपके लिए बहतर रहेगा इसके अलावा दूसरा पॉइंट है ज्यादा तनाव में होना जिहां जब भी हम सभी टेंशन में रहते हैं तो हमारे शरीर का हर एक पूर्जा उससे ग्रसित हो जाता है इससे गरदन पीठ और शरीर की मानस पेशियों पर भी दबाव पढ़ने लगता है अगर आप ज़्यादा तर समय तनाव में रहते हैं तो आपकी रीर की हड़ी कमजोर हो सकती है इसलिए स्ट्रेस से आपको बचना होगा क्योंकि आप जिन चीजों पर चिंतन कर सकते हैं बिल्कुल कीजिए चिंता न कीजिए क्योंकि चिंता से आप किसी भी मुश्किल का हल नहीं निकाल पाएंगे उस पर सोचना अलग बात है चिंतन करना अलग बात है और चिंता करना अलग बात है इस बा पूराना हो जाना आपके इस बिमारी का काराण बन सकता है पांच से साथ सालों में आपके बिस्तर के गद्धों को बदल देना चाहिए आपको इसका नतीजा ये होता है कि सोते समय शरीर को अच्छे से आराम नहीं मिल पाता है और दर्द होता है यानि कि आपका बॉडी पॉ हो जाता है इसकी वजह से आपकी बॉडी स्ट्रेट नहीं रह पाती है सही दिशा में नहीं रह पाती है इसके अलावा फिमिल्स में ये कारण होता है हाई हिल्स का पहनना जी हां अगर आपको हिल्स पहनने की आदत है तो आपकी रीर की हड़ी बहुत दर्द कर सकती है हाई हिल सेंडल पहनने से आपके पैरों के मांस पेश्यां दपती हैं और इससे पीट पर असर पड़ता है ध्यान रखें कि आपकी सेंडल हलकी होनी चाहिए हमेशा और कोशिश करें कि जब तक जरूरी नहों कभी पार्टी में आपने पहन लिया समझ आता है लेकिन अगर आपको दैनिक रूटीन में हाई हिल्स पहनने की आदत है तो आपको इसे बदल देना चाहिए अन्यथा आपके मुश्किलें बढ़ जाएंगी और स्वास्थे से बढ़ करके कुछ भी नहीं है इसके अलावा ये ज़्यादा तर तो पुरुशों में होता है पर अभी कंपेर करें तो फिमेल्स भी बहुत करती हैं जिहां हम बात कर रहे हैं धुम्र पान की ये भी एक मुख्य वजह में से है जो कि पीठ दर्द या गर्दन दर्द या कमर दर्द का कारण बन जाता है सिगरेट पीना सेहत के लिए हानिकारक होता है ये उस पर लिखा भी होता है आप सभी जानते भी हैं ये बात सभी को लगभग पता है इसे ज़्यादा तर लोग फिर भी पीते हैं सिगरेट पीने वालों में यहीं एक सबसे बड़ी बात होती है कि धीरे धीरे उनके रीड की हड़ी कमजोर होने लगती है निकोटीन रीड को ऑक्सीजन के परिवहन होने से रोक पुझता है ऑक्सीजन न मिल पाने के कारण रीड की हड़ी कमझूर होने लगती है और इसके बाद धीरे-धीरे उम्र के साथ मुश्किलें बढ़ने लगती है और दर्ध रहने लगता है तो क्या करना है आपको जिहां ऐसी स्थिती में क्या करना है जब आपको दर्ध होने ल पॉस्चर होना चाहिए ये बेहद इंपोर्टेंट है इसके हलावा जब हड्डियों में दर्द की शिकायत हो तो आप हल्दी वाले दूद का सेवन रात को जरूर कीजिए इससे आपको काफी ज्यादा लापराप्त होगा ये आज की वीडियो रही आप सभी के लिए जो की र पॉस्चर में नहीं होगी ये शिकायत और ये बहुत जरूरी है कि आप पहले जान जाए सबसे अच्छी बात यहीं है कि आप पहले से जान जाए और पहले से इन रूल्स को फॉलो कर लें तो आप में वो विकार आएगा ही नहीं ये आज की वीडियो रही ऐसी ही नॉलेज संबंध ही सवाल है तो हमाने वाले दिनों में उन टॉपिक्स पर आप सभी के लिए वीडियो जरूर बनाएंगे फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही विदा लेते हैं इस एपिसोड से जुड़ेंगे नए एपिसोड में नई जानकारी के साथ तब तक के लिए धन्य कार दोस्तुम